अब यहां पर श्री हरि विष्णु के अवतार महाराज कल्कि के धाम को एक नया स्वरूप देने का चुनाव है। चुनाव उधर ही जा रहा है। आपने देखा होगा ना, लोग कहते थे पहले अयोध्या के बारे में भी लोग यही कहते थे, क्या ये हो पाएगा, बोलते थे ना। जब हम लोग विश्व हिंदू परिषद, भाजपा के लोग नारा लगाते थे, बजरंग दल के कार्यकर्ता नारा लगाते थे कि रामलला हम आएंगे, मंदिर वही बनाएंगे, कांग्रेस और सपा के लोग हंसते थे, कहते थे अरे क्या बोल रहे हैं लोग, बोलते थे ना ये लोग, तब भी हंसते थे और तब भी कहते थे, उपहास करते थे हम लोगों का, कहते थे देखो ये कभी हो ही नहीं सकता। और इन लोगों ने उस समय क्या कहा था, सपा ने कहा था, समाजवादी पार्टी ने कहा था कि अयोध्या में परिंदा भी पर नहीं मार सकता। कांग्रेस के लोग कहते थे राम हुए ही नहीं। और जब न्यायालय फैसला देने लग गया तब इन्होंने क्या कहा था, इन्होंने कहा था अगर फैसला कोर्ट ने कर दिया तो खून की नदियां बहेंगे। अरे हमने कहा ये नया यूपी है भाई, यहां खून की नदियां नहीं, मच्छर भी नहीं मरने वाला है। कहा आप चिंता मत करिए, कुछ नहीं होगा। आपने 7 वर्ष में कोई कर्फ्यू देखा यूपी में? कोई दंगा देखा है क्या? अब दंगा नहीं होता यहां। कर्फ्यू का स्थान तो कावड़ यात्रा ने ले लिया है। और इसलिए भाइयों बहनों, मैं आपसे कहने के लिए आया हूं, भारतीय जनता पार्टी ने धारा 370 कश्मीर से हटाई, भारतीय जनता पार्टी ने काशी विश्वनाथ धाम भी दिया, भारतीय जनता पार्टी ने अयोध्या को त्रेता युग के भगवान राम के कालखंड का अयोध्या फिर से बना करके आपकी आस्था को सम्मान दिया है। और कृष्ण कन्हैया के मथुरा वृंदावन के लिए भी एक बड़ी कार्य योजना के साथ हम आगे बढ़ चुके हैं। और मैं बोलना चाहता हूं, मैं हमारा एजेंडा तो एकदम तय है, हम करेंगे। लेकिन मैं पूछना चाहता हूं समाजवादी पार्टी से, क्या वह भी छोड़िए और जगह छोड़े, केला देवी के लिए न किया, उनसे गलती हो गई, नहीं किया उन्होंने। अयोध्या के लिए उन्होंने, उनके मन में जो भी भाव था उन्होंने जो कर दिया हो गया। काशी के लिए जो किया नहीं किया उन्होंने, नहीं कर पाए। मां विंध्यवासिनी धाम के लिए नहीं कर पाए। लेकिन क्या मथुरा वृंदावन के इस कार्यक्रम में जिसको लेकर के हम लोग आगे बढ़ रहे हैं, क्या समाजवादी पार्टी क्या इस मकाम, इस कार्य में, इस पुण्य कार्य में सहयोग कर पाएगी?
आप पूछना उनसे। और बहनों और भाइयों, जब ये ना आपको सुरक्षा दे सकते हैं, ना देश को सम्मान दिला सकते हैं, न गरीब कल्याण कर सकते हैं, न विकास ही करा सकते हैं, ना आपकी आस्था का सम्मान ही कर सकते हैं, तो फिर इनको चुन करके क्या करेंगे आप? काहे इन बोझे को ढोने की आवश्यकता है? और फिर संभल में तो मैं आपसे कहना चाहूंगा, जिनको भारत माता की जय जयकार करने में संकोच होती हो, उनको भारत की संसद में जाने का अधिकार भी नहीं होना चाहिए। जिनको भारत का राष्ट्रगान और राष्ट्रगीत पसंद नहीं, जिनको भारत का राष्ट्रगान और राष्ट्रगीत पसंद नहीं, जिनको भारत का संविधान पसंद नहीं, जो भारत माता के प्रति सम्मान का भाव नहीं रख सकते, भारत के विकसित भारत के बारे में जिनके मन में आदर का भाव नहीं है, उनको देश की संसद में ही नहीं बल्कि भारत की धरती पर भी रहने का अधिकार नहीं होना चाहिए। और यही मैं संभल से आप सबसे अनुरोध करने के लिए आया हूं कि बहनों और भाइयों, ये नया भारत अपनी जनता की सुरक्षा और उनकी समृद्धि का और उनके सम्मान को भी रखना जानता है और देश के गद्दारों से निपटना भी जानता है, अच्छी तरह जानता है। और उसी के लिए आपका।